हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। तो आज अपने पढ़ेंगे next part, economic important of importance of plants and vegetable fruits, जो सारे प्लांट्स के अंदर आते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो Science classes में आपका स्वागत है। नेक्स्ट पढ़ते हैं vegetables यानी सब्जियां। इनका अपने जीवन में बहुत बड़ा योगदान है, बहुत महत्व है। और सब्जियां भी कई प्रकार की होती है, देख जैसे like green and pulses vegetables are also an important part of balance diet of human. यानी ग्रीन यानी अनाज, दालें और सब्जियां, ये सारी चीज़ें क्या हैं, अपने मनुष्य के खाने का बहुत ही, यानी बैलेंस डाइट यानी संतुलित भोजन का एक अभिन्न अंग है। ठीक है, these are the main source of vitamins, minerals, fibre and water. यानी ये विटामिन, प्रोटीन, मिनरल्स, फाइबर के मेन सोर्सेज हैं। ठीक है, this can be obtained from various part of plant such as root, stem, leaf, flower and seeds. यानी क्या है, ये पौधे के विभिन्न भागों से प्राप्त होते हैं, जैसे जड़, तना, पत्ती, फूल, सीड, बीज, इनसे प्राप्त होते हैं। Some major vegetables and their scientific name are as follows. यानी मुख्य सब्जियां कौन-कौन सी है और उनके scientific name. Obtained from roots यानी जड़ वाली सब्जियां। स्टूडेंट्स सभी को पता होगा लगभग, बाकी फिर भी टैली कर लेते हैं। कैरेट, कैरेट यानी गाजर, डॉक्स कैरोटा इसका बॉटनिकल नेम होता है। और ये क्या है, एक रूट वाली वेजिटेबल है। उसके बाद है रेडिश, रेडिश है रेपिनस सेटाइवम इसका बॉटनिकल नेम है। मूली सबने खाई है, ठीक है ना, ये भी एक क्या है, रूट वाली वेजिटेबल है। टर्निप, सलजम, ठीक है, ब्रेसिका रापा इसका बॉटनिकल नेम है। और ये क्या है, इसकी सब्जी भी बनाई जाती है और इसको कच्चा भी खाया जाता है। ऊपर वाले दोनों है, गाजर है और मूली है और सलजम या टर्निप, इन सभी को सलाद के रूप में भी खाया जाता है ताकि, और इनमें खूब पानी की मात्रा होती है और इनका जूस भी निकाला जाता है, मुख्यतः गाजर का तो बहुत ही। और स्टूडेंट्स ये मुख्यतः सर्दियों में पाए जाते हैं, ठीक है ना, सर्दियों में अपने को मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। आजकल तो हाई टेक्नोलॉजी के थ्रू अपने कभी भी इसको उगा सकते हैं। स्वीट पोटैटो, ये भी एक क्या है, रूट वाली वेजिटेबल है और ये मुख्यतः सर्दियों में पाई जाती है, ठीक है ना। इसको शकरकंद भी कहते हैं, एम्पोविया बटाटास।
ठीक है, शकरकंद भी कहते हैं। सबने खाई है स्टूडेंट्स, ठीक है ना। मीठी होती है और गर्म करके उबाल के या खीरों पे या अंगीठी पे इसको सेक के खाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है ऑब्टेन्ड फ्रॉम स्टेम। तो सबसे पहले यहाँ स्क्रीन पे नाम दिख रहा होगा आपको पोटैटो, तो ये भी रूट नहीं है स्टूडेंट्स, ये एक कन्वर्टेड स्टीम स्टेम है, सॉरी कन्वर्टेड स्टेम यानी रूपांतरित तना, ठीक है। आप कभी भी पौधा देखो, देखने का मिले मौका तो देखना उसके अंदर कि ये रूट पे नहीं होता, रूट से अलग एक छोटी सी नॉट टाइप टहनी निकली होती है, उस पे होता है, इसको कन्वर्टेड स्टेम कहते हैं, ठीक है। पोटैटो आलू सबने खाया है, मोस्टली सभी जगह पाया जाता है। और सोलेनियम ट्यूबरोसम, ठीक है, जैसे अपने सब्जियों का राजा भी कहते हैं। ये स्टूडेंट है कोलोकस एशिया, ये अपने यहाँ मुश्किल से पाई जाती है और इसको अपने कहते हैं अरबी, ठीक है। और ये भी सभी ने खाई है, मोस्टली बहुत कम उगाई जाती है, लगभग बहुत ही कम घरों में, ज़्यादा नहीं बनाई जाती। और ये भी सर्दी में देखने को मिलती है, ठीक है। और सभी ने खाई होगी मोस्टली, फ्राई करके भून के इसको खाया जाता है, सूखी सब्जियों में आती है। कोलोकेसिया एस्कुलेंटा इसका बोटनिकल नेम है, ठीक है। नेक्स्ट आता है ऑब्टेन्ड फ्रॉम लीव्स, यानी जो पत्तियों से पाई जाती है। पत्तियों वाली सब्जी सबसे पहले आती है स्पिनच, यानी पत, पालक। ये सबने खाई होगी स्टूडेंट्स। पालक एक बहुत ही विटामिन प्रोटीन वाली वेजिटेबल है। जब भी बीमार होते हैं या खून की कमी होती है, डॉक्टर इसी की एडवाइस देता है, ठीक है ना। स्पाइनेशिया ओलेरेसिया इसका बॉटनिकल नेम है, ठीक है। स्पाइनेशिया ओलेरेसिया वापस टैली कर लेना, पालक सबने नहीं देखी हो तो डायग्राम में दिखाई गई है। और ये अपने फूड के लिए, अपने भोजन के लिए सबसे हेल्दी होती है। नेक्स्ट है फेनुग्रिक। फेनुग्रिक यानी मेथी। तो स्टूडेंट्स यहाँ मैंने दो इमेज लगाई है, बट ये पर्ण में है। देखो कुछ को पता होगा, कुछ ने मेथी के पत्ते नहीं खाए होंगे। तो ये मेथी होती है, एक ये सीड वाली, जो सीड वाली है उसकी भी सब्जी बनती है। तो ये नहीं आती है किसमें, इस ग्रुप में नहीं आती है, ये सीड वाले में आएगी। तो इसीलिए मैंने इसको साथ में बता दिया है, सीड वाला नेक्स्ट जो आएगा उसमें आएगी। बट एक मेथी जो इनकी कच्ची कच्ची अवस्था में जब पौधा होता है, जब इसकी पत्तियों को तोड़ के खाया जाता है, वो इसमें आता है, ठीक है ना। वापस कह रहा हूँ, इसको दो प्रकार से सब्जियाँ बनाई जाती है, सीड से भी और इसकी पत्तियों से भी। तो मेथी का बॉटनिकल नेम है ट्राइगोनेला फाइनम ग्रीकम, फाइनम ग्रीकम, फोइनम ग्रीकम कहते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका बथुआ।
ये है चिनोपोडियम एल्बम, इसका बॉटनिकल नेम है चिनोपोडियम एल्बम, ठीक है। ये एक क्या है, वीड है, खरपतवार है, जो आराम से इधर उधर या खेत में मेन मुख्य फसल के साथ देखने को मिल जाता है। बट इसकी भी सब्जी बनाई जाती है और कुछ जगह में जैसे सरसों का साग होता है उसके साथ भी इसको बनाया जाता है। तो स्टूडेंट्स एक बात याद आ गई सरसों के साग से, क्योंकि जो मस्टर्ड होती है उसकी पत्तियों से भी क्या बनाई जाती है, सब्जी बनाई जाती है, और अपने पंजाब का बहुत ही फेमस है ये, ठीक है। ऑब्टेन्ड फ्रॉम फ्लावर्स, यानी जो अपने को फ्लावर से प्राप्त होती है। फ्लावर सबसे बड़ा अपने सब्जियों में फेमस है, कौन सा, फूल गोभी, यानी फूल वाली गोभी। गोभी भी तीन प्रकार की होती है, ठीक है नी। इसमें एक लिफ, लिफ वाली आती है, वो पत्ता गोभी होती है, ठीक है, और फूल गोभी फूल वाली आती है। तो स्टूडेंट्स इसका बॉटनिकल नेम है हम्म, ब्रेसिका ओलेरेसिया, ठीक है, और इसकी वैरायटी है वो है बोट्राइटिस, बोट्राइटिस, बोट्राइटिस। तो ये दिखा बताना स्टूडेंट्स सभी, ये फूल गोभी है एक पत्ता गोभी है, कमेंट करके सभी बताएँ क्या ये मैंने डायग्राम सही लगाया है, ठीक है। फिर इसका जवाब मैं कमेंट में सभी को दूंगा। नेक्स्ट है ऑब्टेन्ड फ्रॉम fruits, यानी ये सबसे बड़ा ग्रुप है fruits का, यानी जो फल से प्राप्त होने वाली सब्जी है ना, fruits वो नहीं जो फल, यानी पौधे के फल जिससे प्राप्त होने वाली सब्जियां हैं वो होती हैं ऑब्टेन्ड फ्रॉम फ्रूट, जैसे लाइक टमाटो, बैंगन, भिंडी और ग्वार पौंड आदि बहुत सारी इसमें चिल्ली वगैरह बहुत आती है। अपने कुछ जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो पढ़ते हैं जो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग है। टमाटो, टमाटो इसका बॉटनिकल है लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम, लाइकोपर्सिकॉन एस्कुलेंटम इसका बॉटनिकल नेम है स्टूडेंट्स। और टमाटर सबने देखे होंगे, बहुत सारे काम आते हैं, सॉस केचप वगैरह में इसका यूज़ में लिया जाता है। नेक्स्ट है ब्रंजिल बैंगन, ठीक है ना, ब्रंजिल बैंगन, इसके भी कई नाम है, इसको एग प्लांट भी कहते हैं, ठीक है। और सोलेनम मेलोंजना इसका बॉटनिकल नेम है, सोलेनम मेलोंजना, सोलेनेसिस की फैमिली होती है, ठीक है। लेडी फिंगर, लेडी फिंगर यानी भिंडी। Album Moschus esculentum, esculentus sorry, album L sorry album Musca एस्कुलेंटम इसका बॉटनिकल नेम है। नेक्स्ट है, ये भिंडी होती है स्टूडेंट, इसके प्लांट में मैंने दिखाया इसको गुआर पॉड या गुआर की फली भी कहते हैं इसको, और इसकी भी सब्जी लगाई जाती है, या सॉरी सब्जी बनाई जाती है, सब्जी खाई जाती है। और इसका बॉटनिकल नेम आता है स्टूडेंट्स साइमोपिप्स टेटोगोनिलेबा, टेटोगोनिलेबा इसका बॉटनिकल नेम है, सभी ने खाई होगी, कई प्रकार की होती है। नेक्स्ट आते हैं fruits, ये भी अपने क्या है, एक भोजन का महत्व है और सभी ने खाए होंगे। इस fruits का बहुत ही महत्व है अपने बॉडी के अंदर, बैलेंस डाइट के अंदर। और ये बहुतायत से उगाए जाते हैं, खाए जाते हैं, इनका भी प्रोसेस के द्वारा जूस, ड्राई वगैरह बहुत सारे खाए जाते हैं, ड्राई फ्रूट जिसको बोलते हैं। मैंगो, मैंगो फलों का राजा है, सबसे ज़्यादा भारत में होता है। मेंजीफेरा इंडिका बॉटनिकल नेम है, ठीक है ना। मैंगो सबसे ज़्यादा भारत में होता है और भारत में इसकी 2000 से भी अधिक वैरायटियां हैं मैंगो। अभी सीजन चल रहा है, आम का नाम सुन के सभी के मुंह में पानी आ गया होगा डायग्राम देख के, है ना स्टूडेंट्स। तो <clears throat> ये अब मोस्ट क्रॉप है fruits की, और आम को फलों का राजा भी कह देते हैं, ठीक है ना। रियल में है, बहुतायत से उगाया जाता है और भारत में मुख्यतः सबसे ज़्यादा उगाया जाता है पूरे वर्ल्ड में। मेंजीफेरा इंडिका जैसे इसकी कुछ वैरायटियाँ हैं, तोतापुरा, रसीला, चौसा, ठीक है, अल्फेंजो वगैरह वगैरह, बहुत सारी वैरायटी हैं। तो एक पूरा वीडियो इसी पे बन सकता है, इतनी वैरायटी है इसकी। उसके बाद है बनाना, केला। तो केला सबने खाया होगा, वर्ष भर मिलता है, ठीक है। म्यूस म्यूसिया पेराडिएसी का, ठीक है, इसका बॉटनिकल नेम है और म्यूजेसी इसकी फैमिली होती है। और ये भी बहुतायत से भारत में लगाया जाता है, खासकर जो साउथ इंडिया है उस साइड खूब लगाया जाता है इसको, खूब सबने खाया होगा। उसके बाद है ऑरेंज। ऑरेंज यानी अपने इंडिया के सेंटर नागपुर का बहुत ज़्यादा फेमस है। सिट्रस रेटिकुलाटा इसका बॉटनिकल नेम है और इसके छिलके भी काम में लिए जाते हैं मेडिसिन के रूप में, इसका जूस बनाया जाता है, इसको सीधा भी खाया जाता है। इसकी भी खूब वैरायटी है, राजस्थान में भी काफ़ी होता है। राजस्थान के गंगानगर में इसकी एक वैरायटी है ब्लड रेड, वो वर्ल्ड फेमस है, किन्नू जिसको बोला जाता है। नेक्स्ट है गुआवा, ये भी खूब राजस्थान में उगाया जाता है और इंडिया में अच्छा होता है। और <clears throat> इसका बॉटनिकल नेम होता है सीडियम गुआजावा, ठीक है। इसके अंदर पी साइलेंट है तो इसलिए सीडियम गुआजावा ही पढ़ा जाता है। अमरूद उदयपुर राजसमंद इस साइड खूब होता है राजस्थान के अंदर, ठीक है। ये भी क्या है, वर्षा ऋतु में अभी थोड़े दिनों बाद अपने को देखने को मिल जाएगा मार्केट के अंदर। नेक्स्ट आता है स्टूडेंट्स Custard apple, sorry papaya, papaya यानी कैरिका पपाया, ये भी वर्ष भर होता है और ये खूब लगाया जाता है और इसका भी प्रोडक्शन अच्छा होता है। इसके अंदर इम्यूनिटी पावर होती है, इसके खाने से इसका बॉटनिकल नेम होता है केरिका पपाया, इसके सीड भी काम में लिए जाते हैं। नेक्स्ट है कस्टर्ड एप्पल। कस्टर्ड एप्पल यानी सीताफल नाम से जाना जाता है। ये भी उदयपुर रीजन के अंदर खूब होता है, जंगलों के अंदर होता है। एनोना स्क्वेमोसा इसका बॉटनिकल नेम है, एनोना स्क्वेमोसा। तो किसी ने नहीं देखा होगा तो इसके अंदर मैंने डायग्राम लगा दिया है। नेक्स्ट है मेडिसिनल प्लांट यानी औषधीय पादप जिसको बोलते हैं, और इनका भी एक अलग ही महत्व होता है मेडिसिन प्लांट का। ये क्या है, अपने जीवन के अंदर जो पुराने वेद ग्रंथ है उनमें आयुर्वेदिक दवाइयों का यूज़ किया जाता था, औषधियों का यूज़ किया जाता, वो ये है मेडिसिनल। ठीक है, क्या है, various part of plant as root, stem, leaf, flower, seed etc have chemical substance of medicinal important. Some of these medicinal plant are as follow. यानी पादप के विभिन्न भागों से जैसे जड़, तना, पर्ण, पुष्प, फल, बीज आदि से इनके जो केमिकल है उसका क्या होता है, यानी उसका रसायन है, उनका औषधीय महत्व होता है कि रसायन पदार्थ का, जिनमें से विभिन्न औषधियाँ बनाई जाती हैं। और ये औषधियाँ निम्न प्रकार से हैं, औषधीय प्लांट है। सबसे पहले सभी ने देखा होगा, बहुत सारी जगह यूज होता है हल्दी, ठीक है, टर्मरिक जिसको कहते हैं हल्दी। ये अपने जितने भी फंक्शन होते हैं, ओकेजन होते हैं, किस त्यौहार, शादी, फंक्शन, ठीक है, जन्म मरण, सब में इसका यूज किया जाता है। कुकरुमा लोंगा और मेडिसिनल में बहुत ज़्यादा उपयोग लिया जाता है और सबसे ज़्यादा इम्यूनिटी में भी इसका बहुत योगदान है। लगने पे हल्दी लेप किया जाता है, स्किन के लिए, पेट के लिए, सभी के लिए ये बहुत बेस्ट है और इसको खाना चाहिए। इसका बॉटनिकल नेम है कुकरुमा लोंगा, ठीक है। नेक्स्ट है जिंजर, अदरक। अदरक वाली चाय सबको याद आती है, सर्दियों में इसकी बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इसको प्रोसेस करके सौंठ भी बनाई जाती है। और इसका बॉटनिकल नेम है जिंजीबर ऑफिसिनल, ठीक है, जिंजीबर ऑफिसिनल। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा यूज़ में ली जाने वाली क्या है, एक प्लांट है। नेक्स्ट है गार्लिक। गार्लिक आता है लहसुन, सबने सुन ला होगा लहसुन, एलियम सेटाइवम इसका बॉटनिकल नेम है, ठीक है। ये भी क्या है, एक मेडिसिनल यूज़ है, इम्यूनिटी पावर, ब्लड वगैरह में काम होता है, हार्ट वेल यूज़ किया जाता है, हार्ट पेशेंट के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। नेक्स्ट है बेंजोइन यानी गूगल, किसी ने नहीं सुना हो तो बेंजोइन को गूगल कहते हैं। कॉम्फीफोरा वाइटाई इसका बॉटनिकल नेम है और इसका तना ही काम में लिया जाता है, ठीक है ना, ध्यान रखना इसके तने होते हैं, ये सब फूल होता है और इससे गूगल बनाया जाता है, इसका मेडिसिनल यूज है। नेक्स्ट आते हैं ऑब्टेन्ड फ्रॉम रूट्स यानी जड़ों वाले। नेक्स्ट है सर्पगंधा, ठीक है, सर्पगंधा राउफेलिया सर्पेटाइना इसका बॉटनिकल नेम है राउफेलिया सर्पेटाइना, ठीक है। इसकी जड़ काम में ले लेते हैं, ये प्लांट होता है स्टूडेंट्स, इसकी जड़ काम में लेते हैं और कुछ जगह इसके पत्तियां बीज भी काम में लिए जाते हैं। नेक्स्ट है सफ़ेद मूसली, ये होती है सफ़ेद मूसली, इसकी ये जड़ें होती हैं और क्लोरोफाइटम ट्यूबरोसम इसका बॉटनिकल नेम है, ये भी मेडिसिनल यूज़ में ली जाती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनके। नेक्स्ट है अश्वगंधा, अश्वगंधा विथेनिया सोमनीफेरा इसका बॉटनिकल नेम है, ये इसका प्लांट होता है और इसकी भी जड़ें काम में ली जाती है, ठीक है, इसकी पत्तियां भी काम में ली जाती है और टहनी भी। ऑब्टेन्ड फ्रॉम ब्रेक यानी इनकी छाल, छाल जिनकी काम में ली जाती है वो। नेक्स्ट है कुनेन, कुनेन एक प्लांट होता है स्टूडेंट्स, मैंने डायग्राम नहीं लगाया क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। नॉर्मली दो प्लांट दिए गए, एक अर्जुना यानी अर्जुन का प्लांट, कुनेन का बॉटनिकल नेम होता है सिनकोना ऑफिसिनलिस और अर्जुन का होता है टर्मिनेलिया अर्जुना, ठीक है। दो प्लांट है जिनकी छाल काम में ली जाती है। नेक्स्ट आता है आपका नेक्स्ट ऑब्टेन्ड फ्रॉम लीफ यानी जिनकी पत्तियां काम में ली जाती है वो पत्तियों में बहुत सारे आते हैं, सबसे मोस्ट है ग्वारपाठा जिसको एलोवेरा भी कहते हैं, इसका बॉटनिकल नाम ही एलोवेरा है। इसकी पत्तियां, इसका जेल वो बहुत ही काम में लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है बेसिल, बेसिल यानी तुलसी, तुलसी बोले तो ओसिमम सेंकेटम, ओसिमम सेंकेटम इसका बॉटनिकल नेम है और इसकी भी कई वैरायटियाँ होती है, ठीक है। ये तुलसी है, तुलसी का प्लांट है और ये हाइब्रिड प्लांट है। इसके देसी भी खूब सारे कई प्रकार के होते हैं, राम तुलसी, श्याम तुलसी, इसकी बहुत सारी वैरायटियाँ हैं। तो इसका भी क्या है, एक ट्रेडिशनल महत्व भी है, यानी अपने पुराने वैदिक काल से पूजा वगैरह में इसका भी बहुत यूज़ किया जाता है और इसका आयुर्वेदिक बहुत महत्व है। इसके प्लांट के leaf, seed, flower, total plant का इसका महत्व है। नेक्स्ट आता है ब्राह्मी, ब्राह्मी इसका बॉटनिकल नेम होता है सेंटेला एशियाटिका, सेंटेला एशियाटिका इसका बॉटनिकल नेम है, इसका प्लांट है, इसकी लीफ काम में ली जाती है। नेक्स्ट आता है student obtained from fruit, fruit में सबसे पहले आता है ओपियम, ओपियम यानी अफीम।
अफीम ये इसका मिसयूज़ भी बहुत होता है और इसका यूज़ भी बहुत होता है। तो मिसयूज़ लाइक टॉक्सिक सब्सटेंस में होता है और यूज़ होता है मेडिसिनल में, इसका काम में लिया जाता है। पेपेवर सोमनीफेरम इसका बॉटनिकल नेम है स्टूडेंट्स। ये इसका क्या होता है, जहाँ से इसका दूध निकलता है, मोस्टली इसका फ्रूट है। और नेक्स्ट है ग्रूसबेरी, जिसको आंवला कहते हैं। इसका बॉटनिकल नेम है एम्बेलिका ऑफिसिनलिस, ठीक है, आंवला कहते हैं। इसका बॉटनिकल नेम है एम्बेलिका और ऑफिसिनलिस। और students next my YouTube channel को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद स्टूडेंट्स।